दोस्तों, हम स्किन केयर के लिए तरह तरह के साबुन का यूज़ करते हैं तरह तरह के प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं। उसके बाद भी हमें उतना ट्रस्ट नहीं होता है। तो ऐसा क्या करें जिससे कि साबुन पे हमें पूरा पूरा ट्रस्ट हो पूरा पूरा ट्रस्ट ऐसा हो कि ये हमारे स्किन पर सूट करेगा ही करेगा। तो उसके लिए वीडियो को अंत तक के ज़रूर देखिएगा। एक बहुत ही आसान सा तरीका लेकर आई हूँ दोस्तों। वीडियो शुरू से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Please Susbcribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो यहाँ पर आप ले लीजिए कोई भी ग्लिसरीन बेस्ड सोप। आप ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि यहाँ पर मैं सोप को काट के सोप को ख़राब कर रही हूँ। आप कोई भी ग्लिसरीन बेस का साबुन ले लीजिए और यहाँ पर मैंने क्वांटिटी दो ली है दोस्तों, आप चाहें तो एक साबुन में भी इसको कर सकते हैं। छोटे छोटे पहले तो पीसेस में इसको कट कर लीजिए। आप सोच रहे होंगे इतने छोटे पीसेस कर दिए, अब नहाएंगे कैसे इससे, इसको पकड़ भी नहीं पाएंगे ढंग से, इसको इससे हम नहा भी नहीं पाएंगे। तो क्यों मैं यहाँ पर साबुन को कट कर रही हूँ, ये सारे थॉट्स जो है आपको ज़रूर आ रहे होंगे। लेकिन दोस्तों, क्या मैंने आपको ऐसी कोई चीज़ बताई है कभी कि जिससे कि आपके पैसे वेस्ट हो या मेहनत लगे किसी चीज़ में? नहीं ना। तो आज भी ट्रस्ट कीजिएगा, आगे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। अब एक पैन में आप ले लीजिए थोड़ा सा पानी और गैस को ऑन करके पानी को आप गर्म होने दीजिए। अब एक बर्तन आप इसके ऊपर रख दीजिए और जितने भी साबुन के टुकड़े हमने करे थे वो इस बर्तन में आप डाल दीजिए। हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं डबल बॉयलर मेथड का। अब इसके बाद आपको इसमें तीन से चार चम्मच दूध मिलाना है। अब जो साबुन के टुकड़े दोस्तों, उसको आप अच्छी तरीके से पूरी तरीके से मेल्ट होने दीजिए। अब जो ये पानी है जैसे बॉईल होता जाएगा, सोप भी अपने आप मेल्ट होता जाएगा। और क्योंकि ये ग्लिसरीन बेस का सोप है, इसको मेल्ट होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब सोप तो मेल्ट हो जाएगा, लेकिन हम इस दूध के साथ इसका सोप का क्या करने वाले हैं, ये क्वेश्चन आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा। दोस्तों, ये जो सोप है ना, हम ऐसा बनाएंगे जिससे कि आपके स्किन के लिए सूटेबल हो, आपकी स्किन की सुंदरता को ये और भी ज़्यादा निखारे। इसीलिए तो हम इसमें ये सारी चीज़ें डाल रहे हैं जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। दूध जो मैंने यहाँ पर लिया है, आप चाहे तो कच्चा दूध ले लीजिए, सबसे ज़्यादा बेटर है। अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं तो उबला हुआ दूध को आप ले सकते हैं। अब दोस्तों, इस मिश्रण में हमें नारियल का तेल भी मिलाना है, करीब एक चम्मच, जिससे कि जब भी आप इसे नहाएंगे आपकी स्किन इतनी ज़्यादा नरिश्ड आपको लगेगी और इतनी ज़्यादा सॉफ्ट लगेगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। और इसके बाद ना आपको किसी भी तरीके की बॉडी लोशन की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। अगली जो इसमें चीज़ हम मिलाएंगे वो है आलमंड ऑयल, यानी कि बादाम का तेल। तो यहाँ पर बादाम का तेल आपको लेना है एक चम्मच। तो एक चम्मच नारियल का तेल, एक चम्मच बादाम का तेल, अच्छी तरीके से सब, सभी चीज़ों को आप मिक्स कर लीजिए। इसमें आप चाहें तो अपना फेवरेट कोई भी ऑयल मिला सकते हैं। अब एलोवेरा जेल को हम कैसे भूलेंगे, जो कि हमारे स्किन के लिए इतना बेनिफिशियल है, तो वो भी हम इसमें एक चम्मच डाल ही लेते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें आपकी स्किन के लिए फ़ायदेमंद है, वैसी चीज़ें मैंने इस्तेमाल करी है। अगर आप चाहें तो और भी कोई सामग्री आपको जैसे अपने साबुन में चाहिए वैसे आप डाल सकते हैं। कुछ बूंदें मैं यहाँ पर नींबू के रस की भी मिला रही हूँ, ये आपके स्किन के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद है। अगर इनमें से कोई ऐसा इंग्रेडिएंट है जो आपको सूट नहीं करता हो, उसका आपको सब्सटीट्यूट चाहिए होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं उसकी जगह पर आप कौन सा और इंग्रेडिएंट यूज़ कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। दोस्तों, सबसे आखिरी में इसमें जाएगा विटामिन ई ऑयल। इसमें आप चाहें तो अपना अन्य कोई भी फेवरेट ऑयल मिला सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल मिला सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अपना कोई भी फेवरेट एसेंशियल ऑयल भी आप इसमें मिला सकते हैं। सभी चीज़ों को ना अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, साबुन अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, सभी चीज़ें आपस में मिल गई है। तो अब गैस को हम करते हैं बंद। अब एक साबुन का मोल्ड मैंने लिया है जिसमें हम साबुन को जमाते हैं। वो मोल्ड मार्केट में आपको कहीं भी मिल जाएगा आसानी से, या फिर ऑनलाइन भी आप खरीद सकते हैं। आप चाहें तो लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, वहाँ से जाके आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो एक कटोरी ले लीजिए, कटोरी में भी आप इस साबुन को जमा सकते हैं। ठंडा होने का वेट नहीं करना आपको, गर्मा गर्म ही आपको इसमें इस मोल्ड में आपको डालना है। बस आधे घंटे इसको आप नॉर्मल टेम्परेचर में रखिए, बाहर ही, आपको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, बाहर रखिए, आधे घंटे में ये सेट हो जाएगा। अब आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं साबुन बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। अब मैं आपको इसको निकाल के यूज़ करके भी बताती हूँ। देखिए कितना अच्छा हमने साबुन बनाया है। बिल्कुल हमने जो भी चीज़ें हमें सूट करती है उस हिसाब से मैंने इस चीज़ें इसमें डाली है और आप देख सकते हैं अपनी स्किन के अकॉर्डिंग आपने खुद साबुन को यहाँ पर रेडी कर लिया है। चलिए तो मैं इसको यूज़ करके ही बताती हूँ। थोड़ा सा मैं अपने हाथों को यहाँ पर गीला कर ली हूँ। अब मैं इसे अपने हाथ पे लगा रही हूँ। मैं खुद फील कर पा रही हूँ कि क्या साबुन बनाया है हमने। और यकीन मानिएगा इसको इस्तेमाल करने के बाद ना आपको कोई भी आ, दूसरे बॉडी लोशन या क्रीम वगैरह लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम रहेगी, आपकी स्किन जो है स्किन का टेक्सचर आपका इम्प्रूव होता हुआ आपको नज़र आएगा। इसको इस्तेमाल करने के बाद तो आप ऐसे ही साबुन अपने घर पर हमेशा बनाएंगे, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि आपको इतना ज़्यादा पसंद आने वाला है। दोस्तों, आप भी साबुन इस तरीके से घर पर बना के देखिए। ये रेमेडी, ये जो साबुन बनाने का तरीका आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। वीडियो यदि थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।